हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो लेसन में हम करने वाले हैं idioms and proverbs. तो चलिए शुरू करते हैं। उसकी बात पत्थर की लकीर होती है। His words are infallible या फिर his words are gospel truth. इस इडियम का यूज़ हम तब करेंगे जब हम किसी के लिए कहना चाहते हैं कि कोई इंसान अपनी बातों का बहुत ही पक्का है। बिना आग के धुआं नहीं उठता है। There is no smoke without fire. सिर मुड़ाते ही ओले पड़े। Misfortune overtook my first venture. गलती करना इंसान की फितरत है और माफ़ करना दैवीय गुण। To err is human, to forgive divine. Err का मतलब होता है गलती करना, फॉरगिव माफ़ करना, डिवाइन दैवीय। कोई कसर नहीं छोड़ना। लीव नो स्टोन अनटर्न्ड, यानी किसी काम को करने के लिए जी जान लगा देना। चोर चोर मोसेरे भाई। Birds of a feather flock together. जंगल में मोती की कद्र नहीं होती। A thing is valued where it belongs. खाली दिमाग शैतान का घर होता है। Empty mind is a devil's workshop. सांच को आँच नहीं होती। The innocent has nothing to fear. समय किसी का इंतज़ार नहीं करता। Time and tide waits for none. पैसा ही सारे काम बनाता है। Money makes the mare go. बीत गई सो बात गई। व्हाट्स गोन is gone, या फिर कह सकते हैं लेट बायगोन्स बी बायगोन्स। किसी काम को दोबारा से शुरू करना। Back to the drawing board. एकै साधे सब सधै, सब साधे सब जाए। इसका मतलब होता है कि अगर आप किसी एक काम को पूरा मन लगाकर करते हैं तो आपको सफलता अवश्य मिलती है, लेकिन अगर आप बहुत सारे काम करते हैं तो किसी भी आ, काम को अच्छे से नहीं कर पाते और आपके हाथ से सब चला जाता है। इसे इंग्लिश में कहेंगे a rolling stone gathers no moss.
जले पर नमक छिड़कना, देखो इसके अर्थ को ऐसे समझते हैं, मान लो कि आप बहुत परेशान हो और कोई इंसान आपको उसी बात पर नुक्ताचीनी करता है या फिर कोई ऐसी बात कहता है कि जो आपको और परेशान कर सकती है, उस समय आप कह सकते हो कि आप जले पर नमक क्यों छिड़क रहे हो। इसे इंग्लिश में कहेंगे ऐड इंसल्ट टू इंजरी, और ऐसे भी कह सकते हैं rub salt into the wound. तो फ्रेंड्स ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Till then bye bye.